Hello friends, welcome to our channel Simple Solutions. Simple Solution channel आपके लिए लेकर आए हैं two minute super funda series. Two minute super funda series में हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं दो से तीन मिनट के वीडियोस, जिसमें हम सिखाते हैं आपको एक excel की शॉर्टकट या ट्रिक जो आपको देती है अपने काम को बेहतर बनाने की तकनीक। तो दोस्तों, लेकर चलता हूं मैं आपको अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और सीखते हैं आज एक नया trick, goal seek. Hello friends, आज के two minute super funda video series के अंदर हम एक नया टूल देखेंगे जिसका नाम है goal seek. Goal seek tool बहुत इंपॉर्टेंट है और ये आपके बहुत ज़्यादा काम आएगा। इसको किस तरीके से इसका उपयोग करना है हम आपको सिखाएंगे। एक छोटा सा टेबल मैंने बनाया हुआ है इसको दिखाने के लिए। आप जब कंपनी में काम करते हैं या फिर एज ए स्टूडेंट आपके मार्क्स वगैरह आने हैं तो आपको कई दफ़े ऐसी सिचुएशंस आती है जब आपको एक नंबर की ज़रूरत होती है जो आप नहीं निकाल पा रहे होते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है कि अप्रैल मई जून इस क्वार्टर में आपके टारगेट के अगेंस्ट में आपने 80 और 60 अचीव किया है और अभी तक आपका टोटल 140 है। अब आप अगले महीने जून में ये देखना चाहते हैं कि कितना अचीव करें जो आपको बेस्ट परफॉर्मर 80% की कैटेगरी में जाने के लिए कितना इस महीने अचीव करना है, जिससे कि आपका ओवरऑल जो अभी 47% आ रहा है, मैंने इसका जब ये परसेंटेज निकाला तो 47 है और आपको ये 80% पे ले जाना है, तो 80% पे जाने के लिए आपको यहाँ पर कितनी परफॉर्मेंस लानी पड़ेगी ये अगर आपको देखना है तो इस तरीके के प्रश्न को हल करने के लिए goal seek काम आता है। इसमें दोस्तों आपको जाना है डेटा में, यहाँ मैंने लिखा हुआ है डेटा में क्लिक करेंगे, यहाँ पर एक what if analysis आता है। What if analysis के अंदर आप goal seek क्लिक करेंगे। Goal seek क्लिक करने के बाद दोस्तों ये आपसे पूछता है कि किस सेल को आपको एज ए टारगेट सेट करना है, तो आपको यहाँ पर अपना टारगेट सेट करना है जहाँ पर आपने परसेंटेज 47 किया है लेकिन उसको आपको 80 लाना है। फिर ये कहता है किस वैल्यू पे ले जाना है, तो यहाँ पर आपको वैल्यू टाइप करके देनी पड़ेगी क्या वैल्यू आपको चाहिए और किस सेल में वो फिगर आपको चाहिए, तो उसके लिए आपको ये सेल सेलेक्ट करना है जहाँ पर इसको चेंज लाना है और आप इसको ओके करेंगे। दोस्तों ओके करते ही वो कैलकुलेट किया उसने और उसने बोला कि इस महीने आपको 100 में से 100 लाना पड़ेगा, तब जाके आपका ओवरऑल टारगेट 80% जाके अचीव होगा। तो इस तरीके से goal seek का इस्तेमाल करके दोस्तों, goal seek का यूज़ करके आप अपना डेटा कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर आपका मान लीजिए यहाँ पर 80 की जगह 70% होता है तो फिर से आप उसको goal seek को लगाएंगे, what if analysis में जाएंगे, आप goal seek क्लिक करेंगे। Goal seek क्लिक करने के बाद आप ये वाला सेल सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर आप 70% डालेंगे जो वैल्यू आपको चाहिए और किस सेल में आपको नंबर्स कैलकुलेट करने हैं उसको सेलेक्ट करके ओके करेंगे। तो देखिए उसने कैलकुलेट किया कि अब आप यहाँ पे अगर आप 70% ले आते हैं इस महीने तो ओवरऑल 70% का टारगेट आपका अचीव हो जाएगा। तो ये था दोस्तों goal seek फीचर। उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा और आप इसका इस्तेमाल कर पाएंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, एक नए ट्रिक के साथ। Thank you so much, thank you.